Hare Krishna welcome to our YouTube channel spiritual world affair so मैं हूँ sachiputra gaur das. आप सभी जानते हैं महाभारत के बारे में। महाभारत का रचना स्वयं व्यासदेव जी ने की। उन्होंने स्त्री, शूद्र और द्विजबंधु के लिए इस महाभारत का या इस इतिहास का रचना की है। तो हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे क्यों ऐसा उन्होंने किया, इन लोगों के लिए क्यों। और चर्चा करने से पहले मैं आप सभी को एक जानकारी देना चाहता हूँ। एक इनविटेशन है आप सभी के लिए। 16 फरवरी 2021 ट्यूसडे के दिन हम गौर निताई शोभा यात्रा, यहाँ गांव है दुस्खेड़ा, और दुस्खेड़ा गांव में ये रथ यात्रा होगी। ये पाचोरा सब डिवीज़न पाचोरा है और डिस्ट्रिक्ट जलगांव। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है, कृपया सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को आप आपके फ्रेंड्स रिलेटिव्स को सेंड कर दीजिए ताकि they will get some knowledge. और हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका ये व्हाट्सएप नंबर है 7900180654। इसमें आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो, एक क्वेश्चन मैं आप सभी को पूछना चाहता हूँ। तो क्वेश्चन आप सभी के लिए है, who is the father of Suta Goswami? आप सभी जानते हैं सूत गोस्वामी जिन्होंने srimad bhagavatam का प्रवचन की नैमिषारण्य में, उनके पिताजी के नाम क्या था? चार ऑप्शन है आपके लिए, व्यासदेव, पराशर मुनि, अंगिरा मुनि, रोमहर्षण ऋषि। तो राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिखिए और आपको मैं इस वीडियो की अंत मिडिल में या वीडियो को जो मैं चर्चा करेंगे उसमें भी मैं इसका आंसर आपको दे दूंगा। तो बिफोर बिगिनिंग मैं आपसे को आग्रह करना चाहता हूं कि आप मेरे पीछे एक मंत्र बोलिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। srimad bhagavatam पहला स्कंद चौथे अध्याय और 25 नंबर श्लोक है। मेरे पीछे पीछे उच्चारण भी कर लीजिए। स्त्री शूद्र द्विज बंधूनां त्रयीना श्रुतिगोचरा कर्म श्रेयसी मूढ़ानां श्रेय एवं भवेत् इह इति भारतम आख्यानां कृपया मुनीनां कृतम। व्यास मुनि मुनीनां कृतम, व्यास मुनि ने उन्होंने रचना की। क्या रचना की? भारतम आख्यानम, ये महाभारत नामक ग्रंथ को लिखा। किसके लिए? क्या ज़रूरत था? श्रेयम एवं भवेति, कुछ लोगों की श्रेय के लिए, उनकी भलाई के लिए। कौन? कर्म श्रेयसी मूढ़ानाम, उस मूढ़ लोगों के लिए। कौन कौन है? हाँ, कलियुग के मूढ़ लोगों के लिए, खास करके स्त्री, शूद्र, द्विज बंधु, क्योंकि इन तीनों को श्रुति गोचर अर्थात शास्त्र, श्रुति मतलब जो सुन सुन के हमें ज्ञान होती है, अर्थात पहले ज़माने में जो सुन सुन के आ, ये लोग याद कर लेते थे, ये सब श्रुति है। तो इन श्रुतियों को नहीं जान पाते हैं और जीवन को लक्ष्य को नहीं समझते, कर्म श्रेय से श्रेष्ठ कर्म क्या है वो नहीं जानते, इसीलिए व्यास मुनि ने इन ग्रंथ का रचना किया। और व्यास मुनि ने बहुत सारे ग्रंथ का रचना की, जैसा कि उन्होंने जब देखा कि लोगों के हित के लिए मुझे कुछ कार्य करना चाहिए, तो पहले जो यजुर्वेद था, एक ही वेद था यजुर्वेद, इस यजुर्वेद को उन्होंने फोर डिवाइड कर दिया, चार भाग में बाइफुर्केट कर दिया, अर्थात इसको भाग कर दिए। और इसके उपरांत उन्होंने जो हिस्ट्रिकल फैक्ट्स है, ऑथेंटिक स्टोरीज, देखिए ये दो बात बहुत महत्वपूर्ण है। आज इन ग्रंथों को माइथोलॉजी लोग कहते हैं, कल्पना नहीं, जो सत्य घटना पर आधारित और ऑथेंटिक प्रामाणिक स्टोरीज है, पुराणों में लिखा, ये सब पंचम वेद कहा गया, फिफ्थ वेद। कई कई लोग वेदों को मान मानते हैं, हम कहते हैं, लेकिन वेद की वेदांग इस चीज़ों को नहीं मानते कहते हैं। तो उन्होंने जब भाग किया तो इतने बड़ी ग्रंथों को जब भाग किया तो उनका उन्होंने उन मुनि और ऋषियों को दे दिया जिन्होंने इसकी आगे चल के फिर इसका और थोड़ा भी डेवलप किया। जैसा कि पैड़ ऋषि को उन्होंने ऋग्वेद का प्रोफेसर बनाया, जौमिन जैमिनी को सामवेद, वैशंपायन को यजुर्वेद, और फिर अथर्ववेद को उन्होंने अंगिरा मुनि की दिया, और स्वयं रोमहर्षण ऋषि, जो क्वेश्चन मैंने पूछा था, ये रोमहर्षण ऋषि सुत गोस्वामी के पिताजी है। तो रोमहर्षण ऋषि को उन्होंने सारे पुराना पुराण इतिहास इसके जिम्मेदारी सौंपी। तो ये सारे जो महान दार्शनिक थे, विद्वान थे, उन्होंने अपने शिष्य प्रशिष्यों को, जैसे डिसाइपल, ग्रैंड डिसाइपल्स और ग्रेट ग्रैंड डिसाइपल्स को उन्होंने प्रदान किया ताकि समाज में इसकी प्रचार और प्रसार हो। खास करके followers of the Vedas emulated by less intellectual intellectual man. तो साधारण जनता तक पहुंचने के लिए इस ज्ञान को और सरल बनाने के लिए इस तरह उन्होंने वैदिक लिटरेचर को कंपाइल किया, डेवलप किया। कई लोग आज भी लोग सोचते हैं, जैसे कि अब्राहमिक रिलीजन हम देखते हैं कि ये जो ग्रंथ है सब आसमान से ऐसा उतर गया, वैसे आसमान से उतरा नहीं है, इट इज डेवलप्ड. किन के बारे कि कौन इसको लिखा? जो त्रिकालदर्शी, जैसा व्यासदेव, हाँ, ये सब जो मुनि ऋषि है, ये सब हमारे अंदर जो दोष है इस दोष से परे है। हमारे अंदर चार दोष है, जैसा कि हम गलतियां करते हैं, हम भ्रमित रहते हैं, भ्रम में पड़ जाते हैं, हम दूसरे को धोखा देते हैं और हमारी इंद्रियां अपूर्ण है। ये चार गलतियां हमारे पास है, लेकिन मुनि ऋषियों के पास ये गलतियां नहीं दिखता है। और यहाँ एक, एक आप देख सकते हैं यहाँ पर कि वेदों में ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, चार वेद है। फिर ये वेद का नॉलेज को उन्होंने छह डिवाइड किया संहिता में, जैसे कि हम खास कर ब्रह्म संहिता पढ़ते हैं, और ये ब्राह्मण्य अरण्य का, ब्राह्मण्य का मतलब फॉर दी सोसाइटी जो आप सिटी में रहते हैं, अरण्य का मतलब जो जंगल में रहते हैं, जैसे कि ब्रह्मचारी, वानप्रस्थी, गृहस्थ लोग के लिए जो ज्ञान है। फिर upanishad, upanishad का अर्थ क्या है? जो नोटबुक्स, या पहले जमाने में शिष्य गुरु के पास जाते थे, आध्यात्मिक जिज्ञासा करते थे, उन जिज्ञासा का नोट जो बनाया था उसको कहते हैं upanishad. फिर वेदांग और उपांग, ये वेदांग में छह है। वेदांग में शिक्षा भी है, व्याकरण है, छंदस, निरुक्त, ज्योतिष, कल्प। उपांग में आपको देखेंगे मीमांसा और न्याय। और ये मीमांसा, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा, उपांग में भी आप देख सकते हैं पुराण आता है, धर्मशास्त्र आता है। धर्मशास्त्र में आपको जैसा कि मनु संहिता, हाँ, धर्मशास्त्र में और सारे बहुत सारे ऐसा धर्मशास्त्र है। और पुराणों में आप महापुराण, जैसे कि अठारह महापुराण है, इसको ये माइथोलॉजी है, ये रंग है, ये माइथोलॉजी नहीं लिखना चाहिए, है ना। इतिहास, इतिहास में महाभारत और फिर भगवदगीता, रामायण, ये इतिहास है। महाभारत का पार्ट है भगवदगीता जो हम पढ़ते हैं। तो ये सभी उन्होंने किसके लिए किया? द्विज बंधु के लिए। अच्छा, द्विज बंधु हम किसको कहें? ट्वाइस बॉर्न। तो हमारे जो मनुष्य का जन्म होता है, पहला जन्म हम माता पिता से ग्रहण करते हैं और माता पिता से जन्म लेते हैं, उसको कहते हैं शुक्र जन्म।
शुक्र जन्म, शुक्राणु से जन्म लेते हैं। और दूसरी जन्म होते हैं उपनयन संस्कार या ब्रह्म जन्म इसको कहा जाता है, या इसको हम सावित्र जन्म भी कह सकते हैं, सावित्र संस्कार लेना। और तीसरा है ब्राह्मण इनिशिएशन। ऐसा हमारा कम से कम दो जन्म होता है, ट्वाइस बर्थ। तो उनको द्विजबंधु कहते हैं जो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, ये तीन परिवार में जन्म ग्रहण करते हैं, जो आध्यात्मिक फैमिली है, बट अपने पूर्वजों जैसे हुनहार नहीं बन पाते, उन गुणों को धारण नहीं कर पाते। और इनके लिए क्या चाहिए? शुद्धिकरण प्रोसेस या प्यूरिफिकेटरी संस्कार चाहिए। मैंने सोलह संस्कार के बारे में पहले एक वीडियो में भी बता चुका हूं। और सबसे जो पहला जो हमारी संस्कार होती है उसको कहते हैं गर्भाधान संस्कार। और जिन्होंने गर्भाधान संस्कार में हुआ है और स्पिरिचुअल फैमिली प्लानिंग किया गया है, अगर नहीं किया तो उनको हम द्विज बंधु कहते हैं। और कलियुग में खास करके जन्मना जायते शूद्र, जन्म से ही लोग शूद्र है। संस्कारात भवेत् द्विजः, वेद पाठात इति विप्रः, ब्रह्म जानाति इति ब्राह्मण। अर्थात कलियुग में आप देखेंगे तो प्रायतः ये संस्कार कोई इतने फॉलो नहीं कर रहे हैं। और उसमें से एक संस्कार है थ्रेड सेरेमनी या उपनयन संस्कार, जिसमें जनेऊ देते हैं। और ये दीक्षा की काले दीक्षा समय में दी जाती है और इसी संस्कार के बाद उसको हम द्विज कहते हैं। और पहला जो जन्म है इसको कहते हैं सीड गिविंग संस्कार या गर्भाधान संस्कार, और दूसरी जन्म है आध्यात्मिक दीक्षा। तो दीक्षा लेना बहुत जरूरी है। और इस तरह के जिस व्यक्ति ने संस्कार लिया द्विज बंधु द्विज है, ट्वाइस बर्न, जिन्होंने इस तरह संस्कार नहीं लिया उसको द्विज बंधु कहेंगे। और ये द्विज बंधु ज़्यादा बुद्धिमान नहीं होते। तो प्रभुपाद जी बताते हैं कि अगर माता पिता अगर स्पिरिचुअल फैमिली प्लानिंग नहीं किया है, ये देखिए नया टर्म आपके लिए स्पिरिचुअल फैमिली प्लानिंग, और केवल वैसे ही बच्चे जन्म लेते हैं पैशन में, इनको द्विज बंधु कहा जाता है। और ये द्विज बंधु लोग शूद्र और स्त्री वोमेन क्लास में भी इनको गिना जाता है, क्योंकि इनको कोई संस्कार नहीं होती, स्त्रियों को कोई संस्कार नहीं दी जाती थी या संस्कार प्रोसेस में नहीं जाते थे, केवल मैरिज सेरेमनी। देखो एक ही संस्कार होता था, विवाह संस्कार में उनको संस्कारित किया जाता है।
तो क्वेश्चन आता है what is spiritual family planning, आपके मन में आ रहा है। तो ऋषभदेव भगवान इस प्लानिंग के बारे में बहुत अच्छा बताया। उन्होंने कहते गुरु न सस्यात, स्वजन न सस्यात, पिता न सस्यात, जननी न सस्यात, दैवं न तस्यान, पतिश्च सस्यान, न मोचयत यत् समुपेत मृत्यु। अर्थात हमें बड़ा जिम्मेदारी है, हम सभी का जिम्मेदारी है उस गुरु के लिए, उस स्वजन के लिए, वो पिता, माता, देव या पति, ये सभी क्या है, they are responsible person for the society. उन्होंने न मोचयत, हमें मोचन करना चाहिए। हमारी क्या मोचन है, हम लोग बंधे हुए हैं, हम बंधे हुए व्यक्ति को खोल देना चाहिए, अर्थात इस भौतिक बंधन से मुक्त करके आध्यात्मिक जीवन ले जाना, दे देना, यही है। तो जो कार्यक्रम में इस कार्यक्रम की जाती है, अर्थात हमें आध्यात्मिक जगत में जाने के लिए शिक्षा दी जाती है, वो स्पिरिचुअल फैमिली प्लानिंग। लेकिन आज की जो मॉडर्न डेट में फैमिली प्लानिंग मतलब क्या है, ये बताया the ability of individuals and couples to anticipate and attain their desired number of children. कितने बच्चे जन्म देंगे, कितने टाइम गैप होगा, इसको फैमिली प्लानिंग आजकल बोल रहे हैं। और आप जानते हैं फैमिली प्लानिंग का सबसे बड़ा जो कंट्रासेप्टिव दवाई लेना और यूटेरिन आईयूडी यूज करना, ये सब बहुत सारे ऐसा मैं लिया हूँ। कंट्रासेप्शन अर्थात गर्भ निरोधक पद्धति से इसको फैमिली प्लानिंग बोल रहे हैं। परंतु आध्यात्मिक परिवार वो है जहां पर आध्यात्मिक वातावरण हो। जे दिन गृहे भजन देखी से दिन से, से गृह गोलोक भाई, अर्थात जो घर में भजन करते हैं वो गोलोक है, गोलोक वृंदावन है। सो यहाँ पर जो स्त्री, शूद्र और ऐसे दूजे बंधु लोग हैं, इनकी ज़्यादातर कोई ट्रांसजेंटल ज्ञान नहीं है, वेदों की पर्पज को नहीं समझ पाते हैं। यामिमाम पुष्पितम वाचम प्रवदंती अविपश्चित, ये लोग केवल वेदों को उन भाग को पढ़ते हैं जहां उनकी लाभ हो, ऐसा पढ़ते हैं। इसलिए महाभारत का एडमिनिस्टर किया, महाभारत का रचना किया स्वयं व्यासदेव ने, और इसके अंदर bhagavat gita को उन्होंने दिया। और bhagavat gita में पर्पज क्या है, दो चीज है, लोग पढ़ते हैं bhagavat gita को। bhagavat gita में भगवान ग्यारह नंबर अध्याय कहा, भगवान कैसे जान सकते हैं, भक्त्या तु अनन्यया शक्य अहम एव विधोर्जुन ज्ञातुम द्रष्टुम च तत्वेन प्रवेष्टुम च परंतप। तो भगवान ने कहा कि ज्ञातुम द्रष्टुम, आप भगवान को देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कैसे, तत्व ने तो भक्ति करो, भक्ति से ही संभव हो सकता है और भगवान के धाम आप जा सकते हैं। और दूसरा भगवान ने कहा 55 में, भक्त्या माम अभिजानाति जावंच अस्मि तत्वतः तो मा तत्वतो ज्ञात्वा विशदे तद अनंतरम। केवल भक्ति के माध्यम से मुझे जान सकते हो। देखो bhagavat gita में भगवान कृष्ण की शरणागत होना ये ही मार्ग बताया। वेदैश्च सर्वैर अहमेव वेद्य था, वेदों को पढ़ने का अर्थ है कृष्ण को जानना। यही मैसेज देना था महाभारत के अंदर में दिया, लेकिन इसको कौन सुनता है? bhagavat gita को लोग स्किप कर देते हैं। तो इसलिए भगवान गीता में और कहा, जब स्त्रियों के बारे में इतना कहा गया, ये स्त्री शूद्र द्विज बंधुनम माम ही पार्थव्यापाश्रित्य एपीषु पाप योनयः। ये पाप योनि मतलब intelligence is not very sharp. आप बोलेंगे ऐसा कैसे? माताएं तो आजकल पढ़ी लिखी डॉक्टर बन गई है, वकील बन गई है, बड़े बड़े पद कद में चली गई है। आप बोलेंगे पाप योनि मतलब यहाँ पर प्रभुपाद जी कहते हैं जिनकी बुद्धि ज़्यादा शार्प नहीं है। बुद्धि मतलब कौन सा बुद्धि? हम भौतिक बुद्धि के बारे में बता रहे हैं और एक आध्यात्मिक बुद्धि, भौतिक और आध्यात्मिक। जो मटेरियल नॉलेज है उसमें बुद्धि कितना बुद्धिमान, इसमें क्या है? इस संसार के बंधन में पुनरपि जननम पुनरपि मरणम, इस चक्कर लगाएंगे। लेकिन ये नहीं देखा जाता कि आध्यात्मिक जीवन में प्रगत होना चाहिए, मैं आत्मा हूं। अगर यहाँ पर यह कहा गया, भगवान यहाँ कहा कि व्यापाश्रित, ये भी अगर आश्रय लेते हैं ते पियांति परम गति, उनका भी भलाई हो जाता है। सो यहाँ पर बताया गया है तो उन लोगों के लिए भी ये मौका मिलता है। भगवान कृष्ण कहते हैं कि इनके लिए मौका है। तो इवन ये सोसाइटी में जो दलित मतलब निचले वर्ग के लोग हैं उनका भी भलाई हो सकता है केवल भगवान की शरण लेने से। इसलिए भगवान की शरण लेना है। सो इसलिए यहाँ पर कहा गया जो अल्प बुद्धिमान लोग हैं खास करके उनको ये फिलोसफी दर्शन वगैरह समझ में नहीं आता। इसलिए कृष्ण भावनामृत का दर्शन को प्रचार जब करने जाते हो, शुरुआत में आप उनको हरिनाम दीजिए, प्रसाद दीजिए, और थोड़े बहुत कुछ नॉलेज दीजिए। ज़्यादातर लोग फिलोसफी इंटरेस्ट नहीं रखते। तो इसीलिए भगवान कृष्ण इस दर्शन को, वेदों का जो ये मत है, भगवान तेरह नंबर में अध्याय में यही कहा कि ये जो सारे वैदिक ग्रंथ है, ये वैदिक ग्रंथ जो है कि भगवान प्रवचन किया, अर्जुन को कहा, ये वैदिक ग्रंथ का इसी में छंदवे विविध ही पृथक, अर्थात इनमें अलग अलग तरह से इसे बताया गया सब, ये सब आध्यात्मिक ज्ञान को। हेतु मध्य विनिश्चित ही, तो उन्होंने कहा कि हेतु, कारण और और इसकी परिणाम, ये दोनों बताया गया। ब्रह्म पदशैव, अर्थात विभिन्न वेदांत सूत्र के माध्यम से बताया गया। तो वो भगवद गीता को भगवान कृष्ण स्वयं कहा। तो इसलिए व्यासदेव और भगवान कृष्ण जो है ऑन द ट्रांसडेंटल प्लेन, एक आध्यात्मिक स्तर पर इस युग के पतित जीवों के लिए एक अच्छा किया। इसलिए ये भगवद गीता है, ये एसेंस है पूरी वैदिक ग्रंथ का, ये क्या है, सार है। और ये सारे upanishad में द बेस्ट upanishad, इसलिए इसको कहता है गीतो upanishad. तो और ये जो वेदांत सूत्र है, वेदांत फिलोसफी, जैसे कि तत्वमसिम, सो अहम, अर्थात तो ब्रह्म जिज्ञासा, शास्त्र यूनित्वात, ऐसे जो बहुत सारे सर्व खलु इदम ब्रह्म, ये सब अफोरिज्म है वेदांत सूत्र का। तो ये सब स्पिरिचुअल ग्रेजुएट्स जो आध्यात्मिक में स्नातकोत्तर शिक्षा लेना चाहते हैं उनके लिए। और उसमें जो पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट है, ये केवल स्पिरिचुअल डिवोशनल सर्विस में जा सकते हैं। अगर आप भक्तिमय कार्य में श्रवण, कीर्तन, स्मरण, वंदन, अर्चनम, दास्य, साख्यम, आत्मनिवेदनम, इस तरह भक्तिमय सेवा में जुड़े हैं, मतलब आप पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट, ये बहुत ग्रेट साइंस है। और इससे सबसे बड़ा ग्रेट प्रोफेसर स्वयं चैतन्य महाप्रभु, जिन्होंने प्रभु अपने आचार्य प्रभु जीवेर सिखाए, खुद आकर के आचरण करके सिखाए हम लोगों को भक्ति कैसे करना है। और जो लोग चैतन्य महाप्रभु के अनुयायी है, जिनको एम्पावरमेंट मिली हुई है, शक्ति मिली है, वो भी दूसरे को दीक्षा दे सकते हैं, दूसरे को इनिशिएट कर सकते हैं भगवान की सेवा करने में। तो इसलिए ये जो महाभारत जो है, तो ये महाभारत में स्टोरी भी है, कहानी भी है, और इस स्टोरी के माध्यम से इतनी बड़ी महान ज्ञान दिया गया है।
तो इसलिए व्यासमुनि ने मतलब अपने अहेतु की कृपा बस याचना करते हुए समाज के लिए इस महान ग्रंथ का रचना किया। तो इस ग्रंथ का जब भी समय हो, अगर आप पूरी ग्रंथ नहीं पढ़ पाते, कम से कम तो bhagavat gita पढ़ लीजिए। और लास्ट है, प्रभुपाद जी की कोट है, बहुत सुंदर कोट है, सदैव कृष्ण का चिंतन करो और उनकी प्रसन्नता के लिए कार्य करने के लिए प्रयास करिए, और आपके पास जो भी चाहिए सब ऑटोमेटिकली आने लगेगी। और इसके लिए आपको क्या करना होगा, मेरे साथ एक बार जप करिए, बोलिए हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। सब भगवान के नाम जप करिए। और इन महान ग्रंथों का जो सार है, जो हमारे लिए उपदेश है, हमारे जीवन में सीखने के लिए जो ज्ञान प्राप्त होगा, तो इस मंत्र जप करने से मिलेगा। ये मंत्र जप करिए। Thank you very much. Jagadguru Srila Prabhupada की जय।